कहे के त सब केहू आपन आपन कहावे वाला के बा। सुख बा त सब केहू बाटे, दुखवा बटावे वाला के बा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर। आज अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है और हमारी मातृभाषा भोजपुरी है। खुशी के इस पावन अवसर पर संपूर्ण भोजपुरिया समाज को प्रणाम करता हूं। आज मैं आपको भोजपुरी भाषा के बारे में बताऊंगा, इसका इतिहास बताऊंगा और इसका भविष्य में विकास कैसे हो इस पर भी चर्चा करूंगा। यदि किसी संस्कृति और उसके संस्कारों को जानना है तो उसकी भाषा को गहराई से जानना अति आवश्यक है। हमारी प्राचीन भूमि भाषाई और सांस्कृतिक विविधता का संगम रही है। सदियों से भारत में असंख्य भाषाओं को बोलने और समझने वाले लोग एक साथ रहते आए हैं, जो अपनी पूरी जीवंतता के साथ हमारी रंग बिरंगी सांस्कृतिक विविधता में रची बसी है। मातृभाषा वह है जिसमें पहली बार बच्चा मां कहना अपनी मां से सीखता है, वह मातृभाषा कहलाती है। मातृभाषा सिर्फ संवाद का एक स्वाभाविक माध्यम ही नहीं है, अपितु यह उस व्यक्ति की सांस्कृतिक, व्यवहारिक और सामुदायिक पहचान होती है। इसीलिए भारत सरकार ने मातृभाषा में पढ़ाई के लिए अनेकों नीतियां बनाई है और उसको जमीनी स्तर पर कार्यान्वयन के लिए काम भी कर रही है। कई भाषाओं की स्थिति चिंताजनक है और भविष्य में उन्हें लुप्त होने से बचाने के लिए और भाषाई और सांस्कृतिक विविधता को संरक्षण प्रदान करने के लिए नवंबर 1999 में यूनेस्को ने 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाने की घोषणा की और तब से हम अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मना रहे हैं। हमारी मातृभाषा भोजपुरी है। भोजपुरी भोजपुरी जितना प्यारा नाम है उससे भी कहीं अधिक सुंदर है, सरस है, मीठी है और कर्णप्रिय है हमारी मातृभाषा भोजपुरी। वास्तव में भोजपुरी सिर्फ भाषा ही नहीं, यह हमारी संस्कृति है, हमारी मिट्टी की खूबसूरती है, हमारे बिहार की जान है।
भोजपुरी एक ऐसी भाषा है जो क्षेत्रीय भाषा होकर भी आज एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा बन चुकी है। आज भोजपुरी भाषा को बोलने और समझने वालों की संख्या लगभग 25 करोड़ तक पहुंच गई है। भोजपुरी बोलने और समझने वाले लोग पूरे भारत में मिल जाएंगे, परंतु आश्चर्य की बात तो यह है कि भोजपुरी सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि Nepal, Suriname, Trinidad, Tobago, Fiji एवं अन्य दूसरे देशों में भी बोली जाती है। इतना ही नहीं, भोजपुरी को मॉरिशस में राष्ट्रीय भाषा होने का दर्जा भी प्राप्त है। भाषाई परिवार के स्तर पर भोजपुरी आर्य परिवार की भाषा है तथा यह प्रमुख रूप से बिहार और उत्तर प्रदेश में बोली जाती है। भोजपुरी अपनी शब्दावली के लिए प्रमुख रूप से हिंदी तथा संस्कृत भाषा पर निर्भर है। वहीं इसने कुछ अपने शब्दों को उर्दू से भी ग्रहण किए हैं। भोजपुरी को हिंदी की उपभाषा भी कहा जाता है तथा इसकी शुरुआत सातवीं सदी से मानी जाती है। भोजपुरी भाषा का नामकरण बिहार के भोजपुर जिले के नाम पर हुआ, जो वर्तमान में आरा जिले के नाम से जाना जाता है। मध्यकाल में उज्जैन के भोज वंश के राजा बिहार आए थे और यहाँ उन्होंने बिहार राज्य की स्थापना की तथा इसकी राजधानी का नाम भोजपुर रखा। इसी भोजपुर के नाम पर यहाँ की भाषा का नाम भोजपुरी पड़ा। भोजपुरी एक व्यवहारिक भाषा है जो परिस्थितियों के अनुसार स्वयं को बदलने के लिए सदैव तत्पर रहती है। भोजपुरी के कई सारे रूप देखने को मिलते हैं, जैसे मैथिली, अंगिका, वज्जिका, मगही और थारू। ऐसा भी कहा जाता है कि भोजपुरी, मगही तथा मैथिली सगी बहनें हैं। वहीं बांग्ला, उड़िया तथा असमिया इनकी चचेरी बहनें हैं। भोजपुरी भाषा की लिपि कैथी लिपि है, जो बदलते समय के साथ देवनागरी लिपि हो गई। भोजपुरी साहित्य का इतिहास काफी गौरवपूर्ण है। ग्यारह सौ ईस्वी में गुरु गोरखनाथ ने गोरखवाणी की रचना की, जिनकी भाषा भोजपुरी थी। संत कबीर के अनेक निर्गुण भोजपुरी भाषा में है तथा संत कबीर के समकालीन कवि घाघ की कहावत आज भी भोजपुरी भाषा में प्रचलित है। पूरन भगत भोजपुरी लोक संगीत के जाना पहचाना नाम है। महान लोक गायक, नाटककार कवि भिखारी ठाकुर को भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है। उनकी रचना विदेशिया, बेटी बेचवा आदि ने उस समय के वर्तमान समाज में व्याप्त बुराइयों, आडंबर और पाखंड पर कड़ा प्रहार किया।
गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो फिल्म से भोजपुरी सिनेमा की शुरुआत हुई। आज भोजपुरी सिनेमा उद्योग काफी तरक्की में है तथा लाखों लोगों का रोजगार का साधन भी है। हमें अपनी मातृभाषा भोजपुरी, जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर है, उसमें संवाद करनी चाहिए, उस पर गर्व करनी चाहिए तथा उसके विकास के लिए सतत प्रयत्नशील रहना चाहिए। धन्यवाद।